हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके YouTube channel Money Solution में। दोस्तों हम आपके लिए लेकर आए एक नई ट्रिक जिसके द्वारा आप अपने जो Credit card की अमाउंट है उसको ट्रांसफ़र कर सकते हैं अपने bank account में, वो भी बिना किसी फीस के। तो चलिए दोस्तों शुरू कर लेते हैं। अगर वीडियो दोस्तों आपको अच्छी लगे तो लाइक कीजिए और हो सके तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों ये है मेरा TMW का अकाउंट। सबसे पहले मेरे को इधर करना है पैसा लोड। मान के चलिए दोस्तों मैं इधर करता हूँ एक हज़ार पच्चीस रुपये। देखिए आपके सामने मैं कर रहा हूँ और मैं इसमें प्रोसीड करता हूँ। जैसे दोस्तों मैं इधर प्रोसीड करूँगा, जो मेरे Credit card की डिटेल है वो नीचे आ गई है। मैंने मेरा Credit card का दूसरा नंबर है जो सेलेक्ट कर लिया और मैं इसमें डालता हूँ मेरा सीवीवी नंबर। तो दोस्तों जैसे ही मैंने मेरा सीवीवी नंबर डाल लेता हूँ, मैं इधर करता हूँ लोड एक हज़ार पच्चीस रुपये। आप ये दोस्तों प्रक्रिया पूरी लास्ट तक देखते रहिए क्योंकि ये थोड़ा प्रक्रिया जो लेंथ ही होगी थोड़ी बड़ी होगी, लेकिन आप इसमें ट्रांसफ़र कर पाएंगे। अब दोस्तों जैसे ही मैं मेरा यूज जो ओटीपी करूँगा, क्योंकि ओटीपी आएगा मेरा, तो उसके लिए मैंने उधर अप्लाई कर दिया। जैसे ही ओटीपी आएगा उसके बाद जैसे ही मैं मेरी ओटीपी सबमिट करूँगा तो मेरा पैसा इसके अंदर आ जाएगा। तो दोस्तों ओटीपी के लिए चला गया है मैसेज। तो दोस्तों आ गया है मेरा डबल सेवन, ये दोस्तों double seven zero one four seven, ये मेरा ओटीपी आ गया है। तो दोस्तों जैसे ही मैं इसको करता हूँ, इधर ट्रांजैक्शन प्रोसीड में आ रही है। आप देखते रहिए कैसे मतलब इस अमाउंट को मैं मेरे bank account में बहुत ही ईजिली तरीके से भेजूंगा, लेकिन इसके लिए मेरे को दो तीन जगह पैसे को घुमाना पड़ेगा। तो देखिए दोस्तों ये मेरा पैसा है जो लोड हो गया है, लोड सक्सेसफुल। अब मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे ही दोस्तों मैं बैक आता हूँ तो जो मेरा अमाउंट है वो आ गया है एक हज़ार सत्ताईस रुपये। तो दोस्तों इससे आगे क्या करना है आपको, जो आपका कार्ड है वर्चुअल कार्ड, मैं आपको दिखाता हूँ। जो दोस्तों ये मेरा TMW का वर्चुअल कार्ड आपको दिखाई दे रहा है, मेरे को इस वर्चुअल कार्ड को यूज़ करना है। तो दोस्तों उसके बाद मैं चलता हूँ मेरे Paytm account में। तो दोस्तों देख रहे होंगे इधर मैं Paytm में आ गया हूँ। आप बोल रहे होंगे कि ये ट्रिक पुरानी नहीं, लेकिन ये ट्रिक अभी नई है। इसके अंदर दोस्तों आपको ऐड मनी करनी है। और जो दोस्तों मेरे अकाउंट में आपने देखा हुआ TMW में वो एक हज़ार पच्चीस रुपये थे, यानी एक हज़ार पच्चीस प्लस दो एक हज़ार सत्ताईस रुपये थे। तो दोस्तों मैं इधर सेलेक्ट करूंगा एक हज़ार पच्चीस रुपये प्लस ऐड मनी। देख रहे हैं आप, आप बोलते हैं कि Paytm में पैसे ऐड नहीं हो रहे, मैं आपको दिखाता हूं। उसके बाद दोस्तों ये मेरे Credit card की डिटेलें आ गई जो हैं। उसके बाद मैं सेलेक्ट करूंगा जो दोस्तों उधर उसका जो मैंने वर्चुअल कार्ड दिखाया था, जैसे ही मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ उसके बाद मैं इधर डाल लूँगा अपना सीवीवी नंबर। तो दोस्तों मैंने मेरा सीवीवी नंबर डाल के ये कंटिन्यू पर प्रेस कर दिया है। उसके बाद ये मेरे को लेके चलेगा दोबारा, मतलब मैं दोस्तों पैसे ऐड कर रहा हूँ। देखना जो मेरा TMW का कार्ड है उससे मैं मेरे जो TMW से मैं मेरे Paytm bank में पैसे डाल रहा हूँ। तो इसके लिए ये OTP है, अभी OTP आ जाएगा आप, आप, आपके आंखों के सामने। उसके बाद भी एक नेक्स्ट प्रोसेस बचेगी, वो मैं आपको दिखाता हूँ कि उससे आगे आपको क्या करना है। तो दोस्तों मेरा OTP आ गया है, ये है three two double five double two. जैसे ही मैं इसको सबमिट करूँगा दोस्तों, जो मेरा अमाउंट है Paytm का वो इसमें ऐड हो जाएगा, यानी जो एक हज़ार पच्चीस रुपये मेरे TMW account में थे वो ऐड हो जाएंगे मेरे Paytm account में। यानी दोस्तों Paytm में भी दो हैं, Paytm पेमेंट बैंक और Paytm wallet. तो मैं ऐड करूंगा पैसे। ये देखिए दोस्तों ऊपर मैसेज भी आ गया, rupees one hundred one thousand twenty five rupees दोस्तों ऐड हो गए हैं। उसके बाद देखिए मैं क्या करता हूं दोस्तों, अभी मेरा जो Paytm wallet है, अभी आप देख लीजिए जो मेरे Paytm wallet में रुपए आ गए हैं। अभी मैं आपको पासबुक दिखाता हूं, फिर आप बोलेंगे कि ऐसा है पैसे ऐड हुए नहीं है। देखिए दोस्तों एक हज़ार चौबीस रुपये मेरे Paytm wallet में आ गए हैं। अभी दोस्तों मैं इसको क्या करूंगा, इसको मैं पे करूंगा किसी भी मेरे सुपर मर्चेंट अकाउंट में। मैंने आपको पहले बता दिया था। देखिए अभी मैं इसको पे करता हूं, ये जो है इसमें मैंने पे कर दिया दोस्तों एक हज़ार चौबीस रुपये। अब मैं इसको पे सिक्योरली करूंगा दोस्तों। ये पैसे देखिए दोस्तों ये पेड हो गए, पेड सक्सेसफुली, यानी एक हज़ार चौबीस रुपये ऐड चले गए हैं। ऊपर आपके पास मैसेज भी आ गया है कि एक हज़ार चौबीस रुपये आपने भेज दिए हैं। उसके बाद अभी मैं आपको मेरा जो पासबुक में वैलेट दिखाता हूँ। अभी एक हज़ार चौबीस दिखा रहा था दोस्तों, अभी देखिए सौ रुपये ये पहले से ही मतलब इसके अंदर है। तो देखिए दोस्तों आप इजी, इस इजी तरीके से आप भेज सकते हैं, लेकिन इसके लिए आपके पास मर्चेंट अकाउंट भी होना चाहिए। अगर आपके पास मर्चेंट अकाउंट नहीं है तो उसकी डिटेल या फिर उसका फॉर्म मैं भेज दूंगा, आप अपना मर्चेंट अकाउंट इससे क्रिएट कर सकते हैं। दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके आपको जरूर बताइए। अगर वीडियो अच्छी नहीं लगी है तो आप डिसलाइक कर दीजिए, अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए। और इसी तरह की लेटेस्ट अपडेट के लिए दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आने वाली नोटिफिकेशन आपको जल्दी मिले। तो दोस्तों तब तक के लिए अगली वीडियो के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।